Guys finally Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max users के लिए इंडिया में एक न्यू अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है, जिसका कि वर्जन है MIUI 13.0.4.0 और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने मेरे पास के स्क्रीनशॉट भी सेंड किए, जैसे कि आप देख सकते हो MIUI 13.0.4.0 SKFINXM और जो स्टेबल अपडेट है वो 710 MB का है, जो कि यार काफ़ी सारे लोगों को मिलना अभी अभी स्टार्ट हुआ है। और गाइस इसके जो व्हाट्स न्यू में मैंशनड है वो मैंशनड आप देख सकते हो, updated Android security patch to May 2022। तो अभी जो इसका सिक्योरिटी पैच है वो मार्च का है और अभी जो महीना चल रहा है वो मई का चल रहा है। तो Xiaomi इस चीज़ में हमेशा हमें आगे रखती है। देख सकते हो मार्च से सीधा मई का सिक्योरिटी पैच कर देंगे इस वाले न्यू अपडेट के साथ। पर आपको एक चीज़ बता दूं, अभी तक की वाला जो अपडेट है मेरे Redmi Note 10 Pro में अभी तक ये रिसीव नहीं हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो मैं चेक फॉर अपडेट्स पे क्लिक करता हूँ, अभी मैं 13.0.3.0 पे हूँ, फिर भी मुझे जो ये न्यू अपडेट है 13.0.4.0 का ये अभी तक देखने को नहीं मिला है। और आप में से ज़्यादातर लोगों को अभी तक ये वाला अपडेट देखने को नहीं मिला होगा, क्योंकि यार ये वाला अपडेट अभी तक सिर्फ 4 से 5% यूजर्स को देखने को मिला है। तो आज की वीडियो को आपको कंप्लीट फॉलो करना है। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आप MIUI 13 के किसी भी वर्जन पे हो, Note 10 Pro या Note 10 Pro Max में, चाहे आप 0.3.0 पे हो या फिर MIUI 13.0.1.0 पे हो, तो आप कैसे इजीली स्विच कर सकते हो MIUI 13.0.4.0 पे। तो आपको कंप्लीट प्रोसेस देखना है, काफी ईजी मेथड है। आपका कोई भी इसमें डेटा इरेज नहीं होगा, आपको कोई भी रूट नहीं करना है, कोई भी बूट लोडर अनलॉक नहीं करना है, किसी भी पीसी की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपका फोन से हो जाएगा और काफी ईजी ट्रिक है। तो चलिए यार बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहले मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दो लिंक प्रोवाइड कर रखा है। सबसे पहले आपको फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करना है जिसपे कि लिखा हुआ है MIUI 13.0.4.0 और गाइस ये जो लिंक है वो दोनों यूजर्स के लिए वैलिड होगा, चाहे आपके पास Redmi Note 10 Pro हो या फिर Redmi Note 10 Pro Max हो। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो सिंपली आपका जो एक फाइल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, जो कि होगा MIUI 13.0.4.0 का फुल रोम वाला फाइल। जैसे कि आप देख सकते हो ये 2.99 GB का फाइल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसे मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूं, तो मैं कैंसिल पे इसे क्लिक कर देता हूं। तो गाइस जो सेकंड फाइल है उसे डाउनलोड करने से पहले आपको एक चीज यहाँ पे चेक करना है, आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको अबाउट फोन पे जाना है। आपका जो करंट वर्जन है जो यहाँ पे लिखा हुआ है MIUI 13.0.3.0 SKFINXM, इसे आप जरूर से चेक कर लेना कि आपका ये कौन सा वर्जन है, क्योंकि किसका अलग हो सकता है, किसी का अलग हो सकता है। तो आप अपना वर्जन जरूर से चेक कर लेना। अगर आप 13.0.3.0 पे हो तो मैं इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सिंपली आपको कोई भी तामझाम नहीं करना, उस लिंक पे क्लिक कर देना है और सेकंड फाइल भी आपका डाउनलोड हो जाएगा। पर अगर आप किसी और वर्जन पे हो तो मैं उनके लिए बताता हूँ क्या करना है। तो उनके लिए आपको सिंपली मैंने आपको एक वेबसाइट का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, सिंपली आपको उस वेबसाइट के लिंक पे क्लिक कर लेना है, जो कि यार ये वाला वेबसाइट है, जो कि एक ऑफिशियल वेबसाइट है। अगर आपको कोई भी रोम डाउनलोड करना है Xiaomi UI का, देख सकते हो आप MIUI रोम लेटेस्ट डाउनलोड वाला वेबसाइट है, जो कि Xiaomi firmware update नाम से है इसका वेबसाइट। तो इसे आपको आ जाना है। जैसे आप इस पर ओपन करोगे तो आपने आपको डिवाइस का नाम यहाँ पे सर्च कर लेना है सर्च बार में। जैसे आप यहाँ पे सर्च कर लोगे तो आपका डिवाइस के नाम और काफी सारे डिवाइसेस के नाम यहाँ पे आ जाएंगे। तो सिंपली आपको अपना डिवाइस यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे Redmi Note 10 Pro और Pro Max सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन करूंगा तो मुझे अपना डिवाइस जो है Redmi Note 10 Pro और Pro Max यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे याद रखना रिकवरी लिखा हुआ जरूर से होना चाहिए। देख सकते हो रिकवरी लिखा हुआ है, फास्ट बूट वाला कभी भी मत करना, सिर्फ आपको रिकवरी वाला करना है। और देख सकते हो 13.0.3.0 SKFINXM, जो कि अभी हमारा करंटली वर्जन है 13.0.3.0 SKFINXM, इन दोनों को आपको यहाँ से मैच कर लेना है। मैच करने के बाद आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना। देख सकते हो मैच हो गया है और यहाँ पे 3.2 GB का ये फाइल है, तो सिंपली आपको यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। आप किसी भी वर्जन पे हो, सेम वर्जन वाला डाउनलोड करना है, वो भी रिकवरी वाला। तो एक और बार आपसे पूछेगा कि आपको डाउनलोड करना है तो फुल रोम पे आपको क्लिक कर देना है। तो मैं इसे ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ तो इसे भी मैं डाउनलोड नहीं करूंगा। तो दोनों ही फाइल जैसी आपकी डाउनलोड हो जाए, दोनों फाइल के डाउनलोड करने के बाद आपको सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको जाना है अबाउट फोन पे। अबाउट फोन के बाद आपको करना है यहाँ पे क्लिक, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे 10 टाइम्स टैप करना है। जैसे 10 टाइम्स आप टैप करोगे तो आपका लिखा आ जाएगा additional update features are on. उसके बाद आपको यहाँ पे 3 डॉट्स पे क्लिक करना है। 3 डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको चूज अपडेट पैकेज पे क्लिक करना है और चूज अपडेट पैकेज पे क्लिक करने के बाद जहां भी आपको रोम डाउनलोड हुआ होगा, जो कि फर्स्ट सेकंड वाला रोम है जो कि आपका करंटली अभी चल रहा है, जैसे मेरा भी करंटली चल रहा है 13.0.3.0, जो भी आपकी रोम फाइल होगी उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो वो वाली रोम फाइल मेरी ये वाली है, तो इसे मैंने सेलेक्ट कर लिया 13.0.3.0 वाली को, जो कि आपका करंटली चल रहा है। आपका 13.0.1.0 भी हो सकता है, 2.0 भी हो सकता है या फिर 3.0 भी हो सकता है। आपका जो भी आप वही वाला सेलेक्ट कर लेना। अभी लेटेस्ट वाला मत करना जो कि 0.4.0 है उसे सेलेक्ट मत करना। तो जैसे आप उसे सेलेक्ट करोगे आपका लिखा आ जाएगा your device will reboot automatically to update MIUI 13.0.3.0। तो आपका ये अलग भी दिखा सकता है क्योंकि आप अपने हिसाब से इसे सेलेक्ट करोगे। अगर आपका 13.0.3.0 है तो आपका यही दिखाएगा। तो आपको इसका यहाँ पे बिल्कुल भी कुछ नहीं छेड़ना, आपको यहाँ से इसे बंद कर देना है। बंद करने के बाद आपको अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद आपको वो वाला यहाँ पे सेक्शन ओपन कर लेना है जहाँ की आपको वो दोनों फाइल सेव हुई होगी। देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास वो दोनों ही फाइल्स है जिसको कि मैंने अभी डाउनलोड किया है, जो कि 13.0.4.0 का और एक है 13.0.3.0 का। तो इस स्टेप को आप बिल्कुल ध्यान से देखना क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है पूरे प्रोसेस का। और इस स्टेप को बताने से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, क्योंकि यार आपका एक लाइक हमें काफी मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपके पास Redmi Note 10 Pro का या Pro Max का फोन है तो सब्सक्राइब भी कर दो। आगे इस अपडेट का फुल रिव्यू और चार्जिंग टेस्ट और काफी सारी चीजें मैं लेके आने वाला हूं अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स रहता है तो। तो चलिए आप बढ़ते हैं यहाँ पे स्टेप की तरफ। तो इस स्टेप में आपको करना क्या है, तो सबसे पहले आपको ये वाला फाइल ले लेना है। ये वाला फाइल को आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको मोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रीनेम पे क्लिक कर देना है। तो रीनेम पे क्लिक करने के बाद आपको ये पूरा जो फाइल है उसे कॉपी कर लेना है। देख सकते हो पूरा यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपको। सबसे पहले आप पूरा इस फाइल को सेलेक्ट कर लो, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सेलेक्ट ऑल पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है, अच्छे से आप इसे सेलेक्ट कर लो। तो देख सकते हो मैंने पूरा यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है और इसे कॉपी पे क्लिक कर देना है। कॉपी पे क्लिक करने के बाद आपको जो इस फाइल का नाम है उसे बिगाड़ देना है। जैसे कि आप देख सकते हो मैं इस फाइल के नाम को बिगाड़ रहा हूँ। यहाँ पे इस फाइल के नाम को आपको यहाँ से ऐसे बिगाड़ देना है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो सिंपली मैंने इस फाइल के नाम को बिगाड़ दिया और ओके पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे भी आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो इस फाइल का नाम बिगड़ चुका है। अब आपको जो सेकंड वाला फाइल है जो 13.0.4.0 फाइल है उस पर आपको क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद आपको मोर पे जाना है, फिर से आपको रीनेम पे क्लिक करना है। इस वाले पूरे फाइल को यहाँ से डिलीट कर देना है। यहाँ से इसका जो पूरा नाम है उसे आपको हटा देना है। देख सकते हो मैंने पूरे नाम को हटा दिया है और जो ऊपर वाला नाम हमने कॉपी किया था उसे यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देना है। तो इसे मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और ओके पे क्लिक कर दिया है। तो जैसा कि आप देख सकते हो ये जो इसका नाम है 13.0.4.0 का, अब वो चेंज होकर 13.0.3.0 हो गया है। तो बस नाम चेंज हुआ है, इसके अंदर का कोई भी फाइल चेंज नहीं हुआ है, तो हमने बस इसे रीनेम कर दिया है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप वापस से वीडियो को बैक करके देख लो। और जैसे ही आपने नाम चेंज कर दिया सिंपली आपको यहाँ पे रिबूट एंड अपडेट पे क्लिक कर देना है। तो रिबूट एंड अपडेट पे क्लिक करने के बाद ये डिक्रिप्टिंग करना स्टार्ट कर देगा, जैसे कि आप देख सकते हो। और डिक्रिप्टिंग करने के बाद ये अपडेट करना भी स्टार्ट कर देगा। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है यहाँ से अपडेट करने में। यह आपका 13.0.4.0 पे ही अपडेट करेगा। जैसे कि आप देख सकते हो अभी अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है। अब हम वेट कर लेते हैं और इसे अपडेट होने देते हैं। और जैसे ही कंप्लीट 100% अपडेट हो जाता है उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसका फर्स्ट लुक। गाइस फोन जो है वो सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है अपडेटेड MIUI सक्सेसफुली। हम चलते हैं सेटिंग पे। सेटिंग पे आप यहाँ पे देख सकते हो इसका जो MIUI वर्जन है MIUI 13.0.4.0 हो चुका है और साथ में इंडिया वाला ही है SKF INXM जो कि एंड्रॉइड 12 के साथ आता है। और इसका जो एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच है वो भी 1 मई का हो गया है। तो आज है एटीन्थ मई, एटीन्थ मई में इन्होंने 1 मई का सिक्योरिटी पैच दे दिया है, जो कि यार मुझे काफी अच्छी बात लगी Xiaomi की। तो यार आज की वीडियो में यहीं तक ही था। आशा करता हूँ आप भी अपने डिवाइस को इजीली अपडेट कर पाए होंगे। अगर आपका भी अपडेट सक्सेसफुली हो गया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके जरूर से बताना आपका अपडेट हुआ या फिर नहीं। थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए।